बच्चो आज हम क्लास 9 की वर्कशीट 78 करेंगे और यह आपका चैप्टर 13 है हम बिमार क्यों होते हैं आज हम करेंगे निवारन के से धान्त मतलब ट्रीटमेंट कैसे किया जाए और किस आधार पर किया जाए तो जैसे हम रोगों से ग्रस्त होने से कैसे बच सकते हैं रोग हमें अलग-अलग तरह से प्रभावित करते हैं इसलिए का जाता है कि रोगों का निवारन उपचार से अच्छा है मतलब रोग आने ही ना दे शरीर में उसका उपचार पहले ही कर लें तो दो मुखे विदिया हैं जो हमें रोग ग्रस्त होने से बच सकते हैं और अपने विदिया होती हैं प्रति रक्षा करन जो के विशेश रोग में उप्योगत होती है जैसे आजकल वेक्सिनेशन हो रहा है कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए तो वह स्पेशली उसी के लिए वह विशेश्ट विदिया है जिसमें हमारा इम्म्यून स्ट्रोंग होगा उससे हम लड़ पाएंगे अब आता है निवारन के सिध्धांत पहला है संक्रामक रोगों के रिवान का सामाने सिध्धांत दूसरा है विशेश्ट जिसको हम ठीका करन कहते हैं संक्रामक रोगों के निवारन के सामाने सिध्धांत में आता है कि संकर्मन से बचना रोगणों के सं परक में आने से बचना जैसे अगर वायू जनित सुक्शम जीओं से बचने के लिए भीड़ भारवाले इलाकों में जाने से बचंगे हुभ चिए जिसे मच्षरों को पैदाना होने दे राभी जंतों से बनाके अगर संकरामक रोगों से रिवारण के लिए जन श्वस्ता भी आवशक है पूर्य Commonwealth की सवस्ता जरूरी है तो हम आपने आस पास पूरे environment को साफ रखना है दूसरे अधा है अपने श्रीर के प्रति रक्षात अंत्र को को सक्टि Show I बना कर एट हमारे शरीर का जो प्रति रक्षा तंतर है सुख्षम जियों से लड़कर हमे रोगों से बचाते हैं हम अपने शरीर के प्रति प्रती रक्षा तंत्र को कैसे मजबूत बना सकते हैं संतुलित आहार लेकर जंग फूड ना खाएं नियमित व्यायाम करें व्यक्तिकत अपनी परसनल सफाई पे ध्यान दें और पूरी की पूरी नींद लें अच्छे से शराब तंबाकू धुम्रपान ड्रग्स इन सबसे ब अच्छे यह चीजे हैं जो हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रोंग करती हैं और प्रती रक्षा क्या है कि शरीर की रोगों से लडने की शंता या हमारे शरीर की रोगानों के विरुद लडने की शंता को प्रती रक्षा कहा जाते हैं अभी इस वरक्षीट के आधार पर यह और दुदर सेंक रेंगे चारो कोजन सब्नी नट बूक में करें ना तैम एंग्लिस्ज म्णेम टुदाट ग्रमींप न टुदेश दिशना हैं इंट टॉटेश्ञ्ड ग्रमीरिक्षी सही एग्लिमें टॉटेश्ट जिसेदर इस बेटर दॉक्छेटीएग्ट करेंगे जो थे वहले से लिवी का स्याय सूलोव का स्याय सिर्सक्ता बेविश और एन रहे हैं जैनल अवाज रेवीज छो are applicable only for prevention of all kinds of diseases second is specific ways of prevention means immunization this is applicable for the prevention of special diseases or specific disease only as we have studied that there are so many infectious diseases then principle of to prevent infectious disease first one is prevention of infection first prevent exposure to infectious diseases for example, airborne microbes can be prevented by prevention of exposure to the overcrowded places or by social distancing that is also the two types of the preventions are air in the coronavirus that we have to be avoid overcrowded places as well as wear warm mask and keep social distancing second is waterborne diseases can be prevented by providing safe drinking water third vector bone microbes can be prevented by providing clean environment stop mosquito breeding and distancing from rapid animal animals or we can say the public hygiene is essential for prevention of infectious disease because most of the toilets also the cause of the infections because overcrowded many people use these places and they may be the infectious person and they spread to the healthy person also and to strengthen the immune system of the body what is immune system normally fighting off the microbes or to strengthen the immune or immune system following can be done you have to take balanced diet avoid junk foods regular exercise keep personal hygiene and the sound sleep say no to alcohol smoking and or drugs keep hydrated yourself avoid self-medication and stress now what is immunity the resistance power or ability of the body to defend itself against the pathogens that is called immunity now you have to check your understanding by doing these questions in in your notebook keep watching super vijyan thank you so much you